नाज़रीन, जैसे ही फ़ायका ने इस आईने को देखा, इसकी आंखों में एक चमक पैदा हुई। कितना खूबसूरत, कितना दिल फरेब है ये आईना, मन ही मन में फ़ायका ने सोचा। फ़ायका इस वक्त एक एंटीक शॉप में खड़ी थी। शुरू से ही इसे एंटीक्स बहुत पसंद थे। भैया, यह आईना कितने का है? फ़ायका ने सवालिया नज़रों से दुकानदार की तरफ देखा। जी वैसे तो सत्तर हज़ार का है, लेकिन आपके लिए तिरसठ हज़ार का। फ़ायका ने नाक चढ़ाते हुए अपने बैग से अस्सी हज़ार निकाले और दुकानदार के सामने रख दिए। ये लो अपने पैसे और ये आईना मेरे घर आज ही पहुंच जाना चाहिए। ये कहते ही फ़ायका दुकान से निकली और गाड़ी में बैठकर चली गई। दुकानदार हैरान और परेशान खड़ा रहा। रंग ढंग से फ़ायका खासे अमीर घर की लग रही थी। इसकी गाड़ी इसकी शान शौकत में मज़ीद इजाफा कर रही थी। मगरबी लिबास ज़ेबतन किए हुए इस लड़की में गुरूर फूट फूट कर भरा था। बशीर हाउस में आज काफ़ी गहमा गहमी थी, काफ़ी बड़ा फंक्शन था। रात को फंक्शन से फारिग होने के बाद पूरी फैमिली टीवी लाउंज में बैठी थी। बशीर साहब घर के सरबराह थे। इनकी तीन कंवारी बेटियां फ़ायका, साइका और मीना थी। चार बेटे थे, अकबर और असलम शादीशुदा थे, जबकि आसिफ और बासित की अभी शादी नहीं हुई थी। बशीर साहब के घरवाले को मरे हुए एक अरसा हो गया था। बाबा देखे आज मैं क्या लाई हूँ, फ़ायका गर्दन अकड़ाते हुए बोली। क्या लाई है मेरी बच्ची? बशीर साहब ने बड़े प्यार से पूछा। एक बहुत ही खूबसूरत आईना, फ़ायका ने मुस्कुराते हुए जवाब दिया। दिखाओ तो सही, मीना बोली। रफ़ीक, वो आईना लेकर आओ जो मैं आज लेकर आई। कुछ देर बाद बशीर साहब की नज़रों के सामने वो आईना हाजिर किया गया। कुछ देर के लिए तो सब चुप हो गए। वाह वाह, क्या खूबसूरत आईना है। असलम अश अश कर उठा। फिर क्या था, सब घर वाले तारीफ़ों के पुल बांधने लगे और फ़ायका तो तारीफ़ें सुन सुनकर हवाओं में उड़ने लगी। आईने को टीवी लाउंज में आवेज़ा कर दिया गया। कुछ देर की गपशप के बाद सब अपने अपने कमरों में चले गए। रात के तीन बज रहे थे। अचानक इस आईने में से अजीब सी रोशनी निकली जो पूरे टीवी लाउंज में फैल गई। देखते ही देखते टीवी लाउंज में बारह आईने अपने आप ही आवाज़ा हो गए। टीवी लाउंज चीखों की आवाज़ से गूंज उठा। अचानक एक आईने में से एक बहुत ही अधेड़ उम्र की औरत रेंगते हुए बाहर आई, जिसका चेहरा बुरी तरह मस्क हुआ हुआ था। इसके लंबे लंबे नुकीले दांत थे जिनमें से खून रिस रहा था। एक काली बिल्ली इस अधेड़ उम्र की औरत के सामने से गुजरी। इस औरत ने बिल्ली पर एक झपटा मारा और अपने लंबे लंबे नुकीले दांत बिल्ली के जिस्म में घोंप दिए। बिल्ली तड़पने लगी। वो चुड़ैल तड़पती बिल्ली को आईने के अंदर ले गई। टीवी लाउंज में एक रोशनी पैदा हुई और एक आईने के सिवा तमाम आईने गायब हो गए।
शिज़ा ज़ोहर की नमाज अदा करके उठी तो इसको किसी अनजान शख्स की आवाज़ आई। वो शख्स शीज़ा का नाम ले रहा था, जिसकी वजह से शीज़ा की तवज्जो इसकी तरफ मबसूल हो गई। शीज़ा ने जब खिड़की से झाँक कर देखा तो मियाँ बशीर बाहर बैठे थे। देखिए अतीक साहब, मुझे आपकी बेटी शीज़ा पसंद है, मैं इससे शादी करना चाहता हूँ, बदले में आपको पचास लाख दूंगा। अतीक के मुंह से राल टपकने लगी। अतीक ने शीज़ा की अम्मा यानी अपनी बीवी की तरफ देखा जो नफ़ी में सर हिला रही थी। जी जी मुझे मंजूर है। अतीक ने अपनी बेटी का सौदा कर दिया, आज ही निकाह पढ़वा लेते हैं। मियाँ बशीर अड़सठ साल का बूढ़ा खुशी से बोला। ये सुनकर शिज़ा सदमे के मारे नीचे बैठ गई। इसका दिल टूट गया, ख्वाब चिकनाचूर हो गए। इसमें इसका कसूर नहीं था, वाह एक गरीब घर में पैदा हुई थी। शिज़ा एक खूबरू लड़की थी जो मियाँ बशीर के यहाँ काम करती थी। माना कि वो गरीब थी मगर इंसान तो वो भी थी। वो किस कदर रोई, कितना गिड़गिड़ाई, अपने बाप के आगे हाथ जोड़े, उसको वास्ते दिए, मगर बाप तो पैसे का फूका था। उसने बेबस शिज़ा की एक ना सुनी और ज़बरदस्ती इसका निकाह मियाँ बशीर से कर दिया। शिज़ा को मियाँ बशीर के साथ रुखसत कर दिया गया। बाबा, ये शिज़ा को आप अपने साथ क्यों लाए हैं? साइका ने हैरत से पूछा। बेटा, मैंने इससे शादी कर ली है और अब ये तुम्हारी माँ है, ये कैसी बातें कर रही हैं? बाबा, इसकी उम्र आपने देखी है, इस बेचारी पर आपने इतना बड़ा जुल्म कैसे ढाया? साइका के चेहरे पर हैरत और परेशानी के मिले जुले तासुरात वाज़े थे। बाबा, आप हमारी माँ को भूल गए। मीना की आंखों में आंसू थे। नहीं बच्चों, ऐसी कोई बात नहीं, मैंने उस पर कोई जुल्म नहीं ढाया है। इसके बाप की रजामंदी पर मैंने इससे शादी की है। चलो मेरे साथ। मियाँ बशीर ने शिज़ा का हाथ पकड़ा और उसको अपने कमरे में ले गया। मीना और साइका अपने बाप का चेहरा देखती रह गई। फ़ायका बाबा ने शिज़ा से शादी कर ली। मीना रोते हुए बोली, क्या बाबा ने इस दो टके की लड़की से शादी? नहीं नहीं, तुम झूठ बोल रही हो ना? फ़ायका ने मीना से पूछा। नहीं, मैं सच बोल रही हूँ, मीना ने जवाब दिया। मैं इस शीज़ा से अभी पूछती हूँ, इसको मैं छोड़ूंगी नहीं, हमारे भोले भाले बाबा को फांस लिया। फ़ायका चीखती हुई बाहर की जानिब भागी तो साइका ने इसे पकड़ लिया। इसमें शिज़ा का कोई कसूर नहीं, इस बेचारी को तो बाबा पचास लाख के इव्ज़ खरीद के लाए हैं। साइका ने फ़ायका को समझाने की कोशिश की, मगर तुम्हें कैसे पता? फ़ायका ने सवाल किया। मैंने बाबा को किसी से बात करते हुए सुना था। खैर जो भी हो, सुबह होते ही मैं इस शीज़ा को धक्के देकर इस घर से निकाल दूंगी, फ़ायका चिल्लाते हुए बोली। लेकिन इसे क्या पता था कि इसके साथ क्या होने वाला है।
मीना, तुमने फ़ायका को देखा है? साइका ने मीना से पूछा। नहीं देखा मैंने तो, मीना ने जवाब दिया। मीना और साइका समेत सब मुलाजमों ने पूरा घर छान मारा, लेकिन फ़ायका ना मिली। हैरत की बात तो ये थी कि फ़ायका की गाड़ी भी घर पर ही मौजूद थी। पूरा घर फ़ायका की गुमशुदगी की वजह से फ़िक्रमंद था। शिज़ा अपने कमरे में बैठी थी, थर थर काँप रही थी। जैसे ही इसके जहन में रात वाला मंजर आता वो काँप कर रह जाती। मुझे बशीर को बता देना चाहिए, पर अगर किसी ने मेरा यकीन ना किया और मुझे कसूरवार समझा, नहीं, मुझे ये बात किसी को नहीं बतानी चाहिए, शीज़ा ने अपने दिल में सोचा। एक रात पहले शीज़ा को घबराहट हुई तो वो अपने कमरे से बाहर आ गई। उसने देखा कि फ़ायका अपने हाथ में ग्लास पकड़े अपने कमरे की जानिब जा रही थी। जैसे ही फ़ायका टीवी लाउंज में आवेज़ा आईने के सामने से गुजरने लगी तो आईने में से एक रोशनी निकली और आवाज़ आई, फ़ायका कहाँ जा रही हो? फ़ायका ठिठक कर रह गई। आईने के सामने खुद ब खुद एक और आईना आ गया जिसमें से एक हैबतनाक बुढ़िया निकली और कांपती फ़ायका को दबोच लिया और अपने साथ आईने के अंदर ले गई और आईना बंद हो गया और सब कुछ पहले जैसा हो गया। शिज़ा ये पूरा हौलनाक मंजर अपनी आंखों से देख रही थी। खैर, घर में फ़ायका की गुमशुदगी की वजह से काफ़ी परेशानी चल रही थी। फ़ायका की गुमशुदगी को एक दिन बीत चुका था तो दूसरी तरफ शिज़ा ने सोचा कि इसे किसी को फ़ायका के बारे में बता देना चाहिए। घर में फ़ायका के अलावा सबका रवैया शिज़ा से अच्छा था, लेकिन साइका शिज़ा के ज़्यादा करीब थी, लिहाजा शिज़ा ने साइका को एतमाद में लेने का सोचा। साइका अपने कमरे में बैठी फ़ायका के मुतालिक सोच रही थी। इसी असना में किसी ने दरवाज़ा बजाया। जी अंदर आ जाए, साइका चिल्लाई। साइका जी मैं अंदर आ जाऊँ? शिज़ा ने सवाल किया। आ जाओ, और मुझे साइका जी नहीं साइका कहा करो, आखिर तुम भी मेरी बहनों की तरह हो। साइका का लहजा मोहब्बत और शफ़क़त से लबरेज़ था। साइका, अगर मैं आपको फ़ायका के मुतालिक कुछ बताऊँ तो क्या आप मेरा यकीन करेंगी? शीज़ा ने सवाल किया, जिसके जवाब में साइका ने इस बात में सर हिलाया। फिर शीज़ा ने सारा माजरा साइका के सुना दिया। साइका के चेहरे पर परेशानी वाज़ेह थी। साइका, ऐसा करते हैं कि रात के बारह बजे के करीब मैं इस आईने के करीब जाऊंगी, पर अगर कुछ हुआ तो सबूत के तौर पर आप वीडियो बना लेना, शीज़ा ने तजवीज़ पेश की। मगर शीज़ा अगर अगर मगर कुछ नहीं, जो होगा देखा जाएगा। ये कहकर शीज़ा कमरे से चली गई और साइका सोचों में डूब गई। रात के बारह बज रहे थे। शीज़ा आईने के सामने खड़ी थी, जबकि साइका हाथ में मोबाइल पकड़े वीडियो बनाने के लिए तैयार थी। सुबह के ग्यारह बज रहे थे। साइका और शीज़ा एंटीक शॉप के सामने खड़ी थी, जहां से फ़ायका ने आईना ख़रीदा था, मगर बदकिस्मती से शॉप बंद थी। ओ यार, अब क्या करें, साइका ने गुस्से से अपनी परेशानी पर हाथ मारा। शीज़ा कुछ सोच कर बोली, साइका मैं एक बाबा जी को जानती हूँ जो आसेबी मखलूक के बारे में काफ़ी इल्म रखते हैं, हमें इनके पास जाना चाहिए।
और बिला मुआवजा ही काम करते हैं। साइका ने इस बात में सर हिलाया और दोनों गाड़ी में सवार होकर बाबा जी के आस्थाने की तरफ चल दी। गाड़ी बाबा जी के आस्थाने के आगे रुकी। शिज़ा और साइका आस्थाने के अंदर तशरीफ़ ले गईं। सामने एक बहुत पुराने चेहरे वाले बुज़ुर्ग बैठे थे और तस्बीह करने में मशगूल थे। उन्होंने दोनों लड़कियों को बैठने का इशारा किया। हाँ बेटा बोलो, किस काम से आना हुआ? बाबा जी ने सवाल किया। बाबा जी रो रुको, पहले अपने बारे में सब सच सच बताओ, फिर ही मैं तुम्हारे मसले का हल निकाल सकूँगा। शिज़ा और साइका ने एक दूसरे की तरफ देखा। फिर शिज़ा बोली, जी बाबा, मैं गरीब माँ बाप की इकलौती बेटी हूँ जिसे मियाँ बशीर को पचास लाख के एवज़ बेच दिया गया। मियाँ बशीर ने ज़बरदस्ती मुझसे निकाह कर लिया। ये साइका मेरी सौतेली बेटी है। इसकी दो बहनें फ़ायका और मीना हैं। चार भाई, असलम जिनकी बीवी सलमा है, अकबर जिनकी बीवी सुमैरा, बासित और आसिफ जिनकी अभी शादी नहीं हुई। अकबर के दो बेटे भी हैं। सबका रवैया मेरे साथ बहुत अच्छा है, मगर फ़ायका फ़ायका एक आईना लाई थी। परसों रात मैंने देखा कि फ़ायका को एक हैबतनाक औरत आईने के अंदर ले गई, जिसके बाद वो लापता है। कल रात तकरीबन साढ़े बारह बजे मैं इस आईने के करीब गई। जो ही मैंने इस आईने पर हाथ रखा, एक तेज़ रोशनी इस आईने के अंदर से निकली और देखते ही देखते मेरे इर्द गिर्द बारह आईने आ गए। एक आईने पर जो मैंने नज़र डाली तो देखा कि इसमें आग जल रही थी। दूसरे आईने में देखा कि एक संदूक पड़ी है जिसमें बहुत सा सोना मौजूद है। तीसरे आईने में देखा कि एक खून आलूद तलवार ज़मीन पर पड़ी है। चौथे आईने में देखा कि एक औरत बैठी तेज़ तेज़ कुछ पढ़ रही है। पांचवें में देखा कि बहुत तेज़ तूफ़ान है और दरख्त उखड़ रहे हैं। छठे में देखा कि एक बहुत खूबसूरत लड़की जिसने सर पर दुपट्टा ओढ़ा हुआ है दीवार के साथ खड़ी मुस्कुरा रही है। सातवें में देखा कि एक धागा बंधा हुआ है। आठवें में देखा कि एक छोटी लड़की बहुत ऊंची ऊंची रो रही है। नौवें में कुछ नज़र नहीं आ रहा था, मगर चीखों की आवाज़ आ रही थी। दसवें में देखा कि कोई इंसान ज़मीन पर लेटा है जिसके पेट से खून का फवारा फूट रहा है। ग्यारहवें में देखा कि एक घड़ी है जिसकी सुई बहुत तेज़ घूम रही है और बारहवें आईने में लिखा था बारह। फिर एक एक करके आईने गायब होने लगे और फिर आखिरी आईने के साथ ही रोशनी ख़त्म हो गई और मैं टीवी लाउंज में खड़ी थी। साइका को मैंने वीडियो बनाने का कहा, मगर वीडियो में देखा जा सकता है कि आईने से रोशनी निकली और मैं गायब हो गई। जब दोबारा रोशनी निकली तो मैं नमूदार हो गई। बाबा जी शीज़ा की बातें गौर से सुनते रहे और फिर बोले, देखो लड़की, तुम्हारे पास बारह दिन हैं, फ़ायका अभी महफूज है। तुम में से किसी को इस आईने के अंदर जाना होगा। घर में नमाज रोज़ों का एहतमाम करो और अब मुझसे कुछ भी पूछे बगैर यहाँ से चली जाओ।
बस एक बात याद रखना, वो आईना आसिबी है। एक धागे का मतलब है कि तुम्हारा एक दिन ख़त्म हो गया, पीछे ग्यारह दिन रह गए, तुम्हारे घर वाले बहुत ख़तरे में हैं। ये सुनकर दोनों बाहर आ गई और गाड़ी में सवार होकर घर की जानिब चल दी। घर पहुंची तो एक खौफनाक मंजर उनका मुंतज़िर था। घर की मुलाजमा रशीदा का पेट चाक था, जिनमें से आंतें बाहर निकली हुई थी और खून से पूरा सहन भरा हुआ था। रशीदा की मौत से सब घर वालों के अंदर खौफ बैठ गया था, लेकिन साइका और शिजा को सख्त झटका लगा क्योंकि पूरे घर में सिर्फ हकीकत वही दोनों जानती थी। शाम को पुलिस भी घर तशरीफ़ लाई, जिसको रिश्वत देकर सारा मामला रफा दफा कर दिया गया। दूसरी तरफ साइका और शिजा ने सब घर वालों को हकीकत बताने का सोचा। अगली सुबह जब सब घर वाले नाश्ते की मेज़ पर बैठे थे तो साइका ने बात शुरू की और एक अलिफ से ये तक सारी कहानी कह सुनाई। सबूत के तौर पर वो वीडियो भी दिखाई जिसमें शिजा आईने के सामने खड़ी गायब हो गई। मरते क्या ना करते सब घर वालों को ये खौफनाक हकीकत तस्लीम करना पड़ी। पहले ही दो दिन गुजर चुके हैं और हमारे पास सिर्फ दस दिन रह गए हैं। इन्हीं दस दिनों के अंदर हमें कुछ करना है। शिजा बोली, तो क्या हम इस आईने को बाहर नहीं फेंक सकते? सलमा भाभी ने पूछा। नहीं भाभी, पहली बात तो इसमें फ़ायका कैद है, दूसरी बात ये आईना अपनी जगह पर मुंजमद हो चुका है, साइका ने जवाब दिया। साथ ही साथ साइका घूर घूर कर मियाँ बशीर की जानिब देख रही थी और मियाँ बशीर अपनी नज़रें कभी दाएँ जानिब घुमा लेते और कभी बाएँ जानिब। ऐसे लग रहा था कि कुछ तो साइका मियाँ बशीर के बारे में जान चुकी थी जिससे मियाँ बशीर अनजान बन रहे थे। चलो भाई लड़कों, दफ्तर नहीं जाना क्या? मियाँ बशीर चिल्लाए। जी बाबा चलें, असलम ने जवाब दिया। मियाँ बशीर अपनी पेशानी पर से पसीना पोंछते हुए बाहर की जानिब चल दिए, जबकि साइका की नज़रें बाहर जाने तक इनका ताक़ुब करती रहीं। खैर, सब मर्द दफ्तर के लिए रवाना हो गए। सुमैरा और सलमा भाभी खाने का इंतज़ाम करने के लिए बावर्ची खाने में चली गईं, जबकि शिजा, मीना और साइका आईने पर तहकीक करने के लिए चली गईं। शिजा और साइका आईने का मोता आईने का मुआयना कर रही थी। शिजा, ये देखो, ये आईने के इर्द गिर्द कुछ लिखा है। नहीं साइका, ये तो सिर्फ डिज़ाइन है, मीना बोली। नहीं मीना, साइका सही बोल रही है, कुछ लिखा है मगर किसी और ज़बान में। शिजा बोली। साइका, क्यों ना हम दोबारा उसी एंटीक शॉप पर चलें, शायद वहाँ से हमें कुछ मालूम हो जाए। अभी ये बातें चल ही रही थीं कि बावर्ची खाने में से चीखों की आवाज़ आने लगी। ये क्या हुआ? साइका और शिजा बावर्ची खाने की जानिब भागी। बावर्ची खाने में सलमा भाभी ने एक बड़ा चाकू अपने हाथ में पकड़ा था और जो सुमैरा के पेट में मार रही थी। सलमा सुमैरा पर एक के बाद दूसरा वार कर रही थी। सुमैरा के फ़ोन से पूरा बावर्ची खाना लाल हो चुका था। मीना जो कि टीवी लाउंज में खड़ी अपने घर के बदतर हालात पर रो रही थी, उसको अपने कंधे पर किसी का हाथ महसूस हुआ। जब उसने पीछे मुड़कर देखा तो आईने में से एक लंबा झुलसा हुआ बाजू निकला था जो मीना को आईने की जानिब खींचने लगा। आओ बचाओ मुझे, मीना चीखने लगी। इधर सलमा भाभी किसी के काबू में नहीं आ रही थी। इत्तेफाक से असलम और बासित किसी काम से घर आए। चीखों की आवाज़ सुनकर वो दोनों बावर्ची खाने की जानिब भागे। सलमा किसी जानवर की तरह ऊंची ऊंची धाड़ मार रही थी। पूरा किचन खून आलूद हो चुका था। बासित और असलम ने जल्दी जल्दी सलमा को पकड़ा और शीज़ा और सायका टीवी लाउंज की जानिब भागी। मीना को मुसलसल कोई आईने के अंदर खींच रहा था। शीज़ा और सायका ने पूरा जोर लगाया और मीना को बाहर निकालने की कोशिश की। मीना का धड़ आईने के अंदर जबकि टांगें बाहर रह गई थीं। अचानक शीज़ा और सायका को ज़ोरदार झटका लगा और वो पीछे जाकर गिरी। लाख कोशिशों के बावजूद वो मीना को बचा ना सकी। मीना आईने के अंदर चली गई। सलमा भाभी बेहोश हो गई थी। दो दिन बाद एक मुआजिज़ा हुआ और खुशकिस्मती से सुमैरा बच गई, मगर फ़ायका और मीना गायब हो चुकी थी। घर के बदतर हालात की वजह से सबको चुप लग गई थी। मज़ीद दो दिन गुजर गए थे, पीछे आठ दिन बच गए थे। शाम का वक्त था। सायका मैं आ जाऊँ? शीज़ा ने सायका के कमरे में जाने के लिए इजाज़त तलब की। हाँ आ जाओ, सायका बोली। अच्छा सायका, मैं सोच रही थी कि आपको याद होगा कि हमने आईने के इर्द गिर्द कुछ लिखा पाया था और कल अशरफ ने हमें बताया कि ये आईना भारत से आया है। हाँ फिर सायका बहुत गौर से शीज़ा की बात सुन रही थी। तो ये हो सकता है कि वो हिंदी ज़बान में। शीज़ा ने अपनी राय दी। हाँ यार, ये तो मैंने सोचा ही नहीं, सायका हैरानगी से बोली। चलो आईने के पास चलते हैं, इस पर लिखे गए अल्फाज को इंटरनेट पर देखते हैं, शायद कोई मदद मिल जाए। सायका ने तजवीज़ दी और दोनों आईने के पास चले गई। आईने पर लिखे हुए अल्फाज को जब सायका ने इंटरनेट पर सर्च करके देखा तो कुछ पता ना चला। अरे यार, यहाँ तो कुछ नहीं पता चल रहा, सायका अफसुर्दगी से बोली। मुझे एक और आईना मिलेगा? शिज़ा ने सवाल किया। हाँ मगर अगर मगर छोड़ें, आप जल्दी से एक और आईना मंगवा दें, शिज़ा बोली। अच्छा, और सायका ने शिज़ा को एक और आईना मंगवा दिया। शिज़ा ने दूसरा आईना पहले आईने के सामने रखा तो पहले आईने पर लिखे हुए अल्फाज खुद ब खुद पलट गए। शिज़ा और सायका ने एक दूसरे की तरफ हैरानगी से देखा। सायका अब इन अल्फाज को इंटरनेट पर सर्च करी, शिज़ा बोली। हाँ वाकई शिज़ा, ये हिंदी के अल्फाज हैं, सायका खुशी से बोली। और इसका मतलब ऐसी कुदरती रोशनी जो सब अंधेरों को चीर कर रख दे, जिसका अक्स जब पड़ेगा बारह पर तो खुल जाएगा हर राज। इसका क्या मतलब हुआ सायका? शिज़ा ने सायका से पूछा और सायका ने कंधे उचकाते हुए ला इल्मी का इजहार किया। खैर रात तक वो दोनों इसके बारे में सोचती रहीं, मगर कोई हतमी नतीजा नहीं निकला। चलो शिज़ा, अब इस बारे में कल सोचेंगे, अब रात बहुत हो गई है, सायका बोली। दोनों अपने अपने कमरों में सोने के लिए चली गईं।
रात के दो बजे बासित अपने कमरे में सो रहा था कि उसको किसी के हंसने की आवाज़ आई। बासित बौखला कर उठ गया, मगर इसके आसपास कोई नहीं था। अचानक उसको अपने चेहरे पर कोई गीली चीज़ महसूस हुई। उसने जब हाथ लगाया कि देखा तो वो फ़ोन था। जब बासित ने डरते डरते ऊपर की जानिब देखा तो वो एक बूढ़ी औरत जिसके लंबे लंबे नुकीले दांत थे, जिनमें से फ़ोन रिस रहा था, वो औरत हवा में लहरा रही थी। बासित थर थर कांपने लगा। वो औरत बासित के ऊपर गिरी और उसने बासित को दबोच लिया। बाबा, मैं सब जान गई हूँ तो ये सब आपकी साजिश थी। आपने इतने साल हमें अंधेरे में रखा, आपको शर्म नहीं आई? साइका बहुत गुस्से से अपने बाप से बात कर रही थी। कौन सा तरीका है बात करने का साइका? मियाँ बशीर भी गुस्से से बोले, ये वही तरीका है जो हमें आपसे पहले ही इख्तियार कर लेना चाहिए था। जब शीज़ा ने लालटेन की रोशनी में फ़ौर से देखा तो उसको ज़मीन पर एक आईना पड़ा हुआ नज़र आया। वो ज़मीन पर दो जानों बैठ कर आईने को अपने सामने रख दिया। अचानक आईने से तेज़ रोशनी निकली और शीज़ा के इर्द गिर्द बारह आईने घूमने लगे। फिर वो सब आईने आपस में मिल गए और शीज़ा के सामने एक बहुत बड़ा आईना आ गया। इस आईने में से हल्के हल्के सुनहरी रंग की रोशनी निकल रही थी। शीज़ा वहाँ से उठकर भागना चाह रही थी, मगर वो उठ नहीं पा रही थी। उसे ऐसा महसूस हो रहा था कि किसी चीज़ ने इसे मजबूती से जकड़ा हुआ है। अब की बार जब शीज़ा ने आईने की तरफ देखा तो इसकी आंखें फटी की फटी रह गईं। शीज़ा को आईने में एक खूबरू मर्द और बूढ़ा और एक मर्द और एक बूढ़ी औरत दिखाई दे रही थी। ये सब कुछ शीज़ा इस आईने में देख रही थी। हाँ सफदर मियाँ, तुम्हें ये रिश्ता कबूल है? मंजूर साहिब ने सफदर से सवाल किए, जिसके जवाब में सफदर ने शर्माते हुए इस बात में सर हिला दिया। आमना जो कि दरवाजे से कान लगाए सब कुछ सुन रही थी, सफदर के हाँ करते ही आमना के चेहरे पर एक दिलफरेब मुस्कान ने डेरे जमा लिए। खूबसूरत तो वो बहुत थी, दूध जैसी रंगत के साथ घुंघरियाले बाल इसकी खूबसूरती में मज़ीद इजाफा कर रहे थे। सफदर मौका पाते ही इस कमरे के दरवाजे के पास आ गया जहां आमना खड़ी थी। कहो तो तुम्हें आज ही रुखसत करके ना ले जाऊं। आमना सफदर दरवाजे के बाहर खड़ा आमना से सवाल करने लगा। चल हट, अब मैं इतनी भी बेशरम नहीं। आमना खिलखिलाते हुए वहाँ से भाग गई और सफदर पीछे खड़ा आमना को जाता देखकर मुस्कुराने लगा। पीछे कामनी ये सब देखकर आग बबूला हो रही थी क्योंकि सफदर से वो शादी करना चाहती थी। इधर सफदर और आमना की शादी हो गई और अब इनकी एक बेटी फातिमा भी हो गई। यहाँ कामनी अपनी मोहब्बत को भुला ना पाई थी तो वो एक हिंदू जबकि सफदर मुसलमान, लेकिन कहते हैं मोहब्बत में तो इंसान अपना आप भूल जाता है, तो मुख्तलिफ मज़ाहिब इनके लिए कोई अहमियत नहीं रखते थे। मोहब्बत के साथ साथ कामिनी सफदर से कुछ और भी हासिल करना चाहती थी। कामिनी ने आग जलाई।
और मुंह में तेज़ तेज़ कुछ पढ़ने लगी। आमना जो आईने के आगे खड़ी अपने बाल संवार रही थी, अचानक इसकी कमीज़ को आग लग गई। बाहर तेज़ आंधी चलने लगी, इतनी तेज़ कि दरख्त उखड़ने लगे। कामनी के सामने लगी आग भड़कने लगी। कामनी की आंखों में आमना के लिए कदूरत, नफरत, जन्म वाज़े दिखाई दे रही थी। जैसे जैसे कामनी मुंह में कुछ बुराती जाती, वैसे वैसे आमना को लगी आग शिद्दत इख्तियार करती जाती। बदकिस्मती से इस दिन सफदर भी घर में नहीं था और फातिमा भी छोटी थी। आमना बाहर की जानिब भागी, मगर दरवाज़ा अपने आप बंद होता गया। आमना चीखी चिल्लाई, मगर इसकी मदद को कोई ना आया। अचानक आमना को महसूस हुआ कि इसको कोई पीछे से खींच रहा है। वो अनदेखी क़ुव्वत आमना को घसीट के एक कमरे में ले गई जहाँ मुकम्मल अंधेरा था। अचानक आईने में नज़र आने वाला मंज़र अपने आप बंद हो गया। आगे क्या हुआ शिज़ा के मुंह से खुद ब खुद निकला, जिसका तुम तसव्वुर भी नहीं कर सकती। शिज़ा को एक खौफनाक आवाज़ सुनाई दी। शिज़ा ने अपनी चारों तरफ देखा, मगर इसको कोई नज़र न आया। शिज़ा हवास बाख्ता हो गई। शिज़ा के चेहरा खौफ से पीला पड़ गया। हिम्मत करके शिज़ा खड़ी हुई, इसकी टांगें लरज़ रही थी। कौन हो तुम, सामने आओ। मुश्किल से शिज़ा के गले से एक जुमला निकला। इतनी जल्दी भी क्या है, देख लेना मुझे बाद में, वैसे भी अब तुम्हें इस आईने में ही हमेशा के लिए रहना है। एक बार भी वही खौफनाक आवाज़ शिज़ा को सुनाई दी। मीना और फ़ायका कहाँ है? मुझे इन्हें लेकर जाना है। खौफ में इजाफा होने की वजह से शिज़ा की आवाज़ लरज़ने लगी। अच्छा तो तुम्हें इनको यहाँ से ले जाना है, चलो एक समझौता करते हैं। तुम्हारे पास सिर्फ एक दिन बचा है, अगर इस एक दिन के अंदर तुमने इनको ढूंढ लिया तो मैं तुम तीनों को यहाँ से जाने दूँ, और अगर तुम इन दोनों को न ढूंढ सकी तो तुम लोग हमेशा के लिए यही रहो। और एक बात और ध्यान रखना, कहीं मीना और फ़ायका को ढूंढते हुए कोई तुम्हें मार ना दे। क्या तुम्हें मंजूर है? बहुत सोच विचार के बाद शिज़ा ने हाँ में जवाब दिया। शिज़ा ने लालटेन उठाई और मीना और फ़ायका की तलाश शुरू कर दी। शिज़ा ने कमरे का दरवाज़ा खोला। पूरा कमरा अंधेरे में डूबा हुआ था। कमरे की एक जानिब दीवार बड़े से आईने से ढकी हुई थी। शिज़ा भी थोड़ी आगे बढ़ी थी कि किसी चीज़ ने इसके पाँव को मजबूती से पकड़ लिया। डरते डरते जब शिज़ा ने नीचे देखा तो एक निहायत बदसूरत औरत जिसकी आंखों और मुंह से खून रिस रहा था, इसका पूरा बदन ज़मीन के अंदर धंसा हुआ था, सिर्फ इसने अपना मुंह बाहर निकाला हुआ था। पढ़ा। शिज़ा ने इस अजीब सी मखलूक को देखते ही ज़ोरदार चीख मारी। शिज़ा खौफ से कांपने लगी। खौफ के साए इसके इर्द गिर्द मंडलाने लगे। इसने एक झटके से अपना पाँव उस अजीब सी मखलूक से छुड़वाया और कमरे से बाहर की जानिब भागी। बाहर आकर उसने सुख का सांस लिया। खैर, उसने एक बार फिर हिम्मत बांधी और फ़ायका और मीना की तलाश शुरू कर दी।
वो एक बहुत ही बाहिम्मत, निडर और बहादुर लड़की थी। अगर इसकी जगह कोई और लड़की होती तो कब की भाग चुकी होती। वो लालटेन थामे चलती जा रही थी कि अचानक इसको किसी की ऊंची ऊंची चीखों की आवाज़ आने लगी। इसने देखा कि सीढ़ियों से एक लंबे कद की औरत तेज़ी से उतरती हुई तेज़ी से उतरती हुई शीज़ा की जानिब आ रही है। इसके चेहरे को स्याह रंग के बालों ने ढका हुआ था। वो मुसलसल चीखती जा रही थी। उसने हाथों में कुल्हाड़ी पकड़ी हुई थी जिसे फ़ोन टपक रहा था। शीज़ा को लगा कि अब तो वो नहीं बचेगी, फिर भी उसने हिम्मत का मुजाहरा किया। वो भागी और एक बड़े से बुत के पीछे छुप गई। वो औरत इधर उधर मुँह घुमाती शीज़ा को तलाश कर रही थी। शीज़ा मुसलसल कुरान मजीद का विर्द करती रही। शीज़ा को ज़मीन पे एक डंडा पड़ा हुआ नज़र आया। उसने वो डंडा उठाया और पूरी कुव्वत से उस चुड़ैल के सर पर दे मारा। वो चुड़ैल लड़खड़ा कर ज़मीन पर गिर गई और शीज़ा वहाँ से भाग गई। और शीज़ा ने अपनी तलाश जारी रखी। इस दौरान शीज़ा का सामना कई शैतानी ताकतों से हुआ, मगर उसने जवान मर्दी से सबका मुकाबला किया। मगर इतनी छान पटक के बाद भी उनको फ़ायका और मीना ना मिली। अचानक इसके जहन में आया कि उसने ज़मीन पर पड़ा हुआ एक डंडा उठाया और उस कमरे की जानिब चल पड़ी जहाँ बहुत बड़ा आईना था। इस कमरे में पहुंचकर उसने देखा कि वो एक अजीब मखलूक जो ज़मीन के अंदर धंसी हुई थी वो अब वहाँ नहीं थी। इस बड़े से आईने के पास गई और ज़ोर से उसे डंडा मारा। इस आईने पर आईना धड़ाम से टूट कर नीचे गिर पड़ा। आईने के पीछे मीना और फ़ायका बेहोश पड़ी थी। शीज़ा की खुशी का कोई ठिकाना ना रहा। अब जैसा कि तुमने देखा कि मैंने इन दोनों को ढूंढ लिया है, अब तो वो अपना वादा पूरा करो और हमेशा और हमें यहाँ से जाने दो। शीज़ा ने इस गैबी मखलूक से बात करना चाहिए। तुमको जाने दूँ? हरगिज़ नहीं। अगर मैंने तुम लोगों को यहाँ से जाने दिया तो मेरा मकसद कभी पूरा नहीं होगा। वो गैबी मखलूक अपने वादे से मुकर गई। शीज़ा को अचानक से ठप की आवाज़ आई। जब शीज़ा ने कमरे के दरवाजे की तरफ देखा तो वो बंद हो चुका था। उफ या अल्लाह, मैं क्या करूँ? शीज़ा बेबस हो चुकी थी। सोच विचार के बाद शीज़ा इनमें से एक आईने के अंदर चली गई। शीज़ा इस आईने में दाखिल हुई तो दूसरे आईने से वापस इसी जगह पर आ गई जहाँ से वो आईने में दाखिल हुई थी। जब वो दूसरे और तीसरे आईने में दाखिल हुई तब भी ऐसा ही हुआ, मगर चौथे आईने की दफ़ा ऐसा नहीं हुआ। चौथे आईने में वो दाखिल हो ही नहीं पाई। बैठ जाओ नीचे। चौथे आईने से एक ऊंची आवाज़ शीज़ा की समात से आकर टकराई। शीज़ा फौरी तौर पर नीचे बैठ गई। इस आईने में देखो, पूरी कहानी जान लो। एक बार फिर चौथे आईने से आवाज़ आई।
आग की शिद्दत ज़्यादा होने की वजह से आमना खुद को ना बचा पाई और आग में झुलस कर मर गई। कामिनी आमना के घर आ गई और आमना का रूप धार लिया। अब वो सफदर को मारने का फ़ैसला कर चुकी थी, क्योंकि सफदर तो पहले ही किसी का हो चुका था और इसे मोहब्बत भीख में नहीं चाहिए थी। अब इसका मकसद वो शाही ख़जाना हासिल करना था जिसकी सही जगह का सिर्फ़ और सिर्फ सफदर को ही पता था। फ़र्ज़ जब सफदर घर आया तो कामिनी ने आमना बनकर बातों बातों में उस शाही ख़जाने के बारे में सारी तफसीलात मालूम कर ली। जब कामिनी ने सफदर से ख़जाने के बारे में सब कुछ जान लिया तो वो अपनी असली रूप में आ गई। कामिनी को देखकर सफदर हैरान रह गया। इससे पहले कि सफदर कुछ बोलता, कामिनी ने तलवार उठाई और एक के बाद दूसरा वार करके सफदर को मार दिया। रह गई फातिमा। तो जब कामिनी फातिमा को मारने के इरादे से कमरे में गई तो फातिमा वहाँ थी ही नहीं, यानी फातिमा गायब हो गई थी। कामिनी ये देखकर बहुत हैरान हुई। न जाने फातिमा को ज़मीन में गल गई, आसमान खा गया। खैर, कामिनी ने सफदर और आमना की लाशें इसी घर में दफना दी। फिर जब कामिनी सफदर की बताई हुई जगह पर ख़जाना ढूंढने गई तो उसको वहाँ कोई ख़जाना ना मिला। हो सकता है सफदर ने उसको गलत जगह बताई हो या फिर पहले से कोई वो ख़जाना निकाल कर ले गया हो। जब कामिनी को ये मालूम हुआ तो उसको बहुत गुस्सा आया। खैर, वो काले जादू में मज़ीद महारत हासिल करने लगी। एक रोज़ जब वो काले जादू के मंत्र पढ़ रही थी तो गलती से उसने एक ऐसा मंत्र बोल दिया कि जिससे वो और इसके सब शैतान चेले इस आईने में कैद हो गए और जो गैबी मखलूक तुमसे बात कर रही थी वो कोई और नहीं, कामिनी ही थी। और जिस घर में तुम अब मौजूद हो वो किसी और का नहीं, आमना का घर है जो कि इस आईने से जुड़ चुका है। कामिनी ने एक ऐसा शरबत भी रखा है कि जिससे वो पाँच सौ साल तक ज़िंदा रह सकती है। आज रात बारह बजते ही कामिनी पाँच सौ साल की हो जाएगी। जानती हो, उसने तुम तीनों को यहाँ कैद इसलिए कर रखा है कि रात के बारह बजते ही वो तुम तीनों को मार कर तुम लोगों का खून पी सके, जिससे इसको मज़ीद पाँच सौ साल की उम्र मिल जाएगी और फिर वो इस आईने से आज़ाद हो जाएगी। मगर क्या? शिज़ा ने आईने से सवाल किया। मगर ये कि तुम अपनी और इन लड़कियों की जान बचा सकती हो, तो यहाँ से आज़ाद हो सकती हो। तुम्हारे बारह दिन ख़त्म होने को हैं। आज रात बारह बजते ही तुम्हें बारह दिन की मिली हुई मोहलत ख़त्म हो जाएगी। बारह बजने में सिर्फ तीन घंटे रह गए हैं। तुम्हें बारह बजने से पहले पहले यहाँ से निकलना होगा। मगर इसके लिए तुम्हें कामिनी का एक बाल, कामिनी की एक अंगूठी जिसके साथ हीरा जड़ा हुआ है, ये दोनों चीज़ें लानी होंगी। एक पहेली भी सुलझानी होगी। मगर बारह बजने से पहले इस आईने में एक रास्ता निकल आएगा जो तुमको कामिनी के कमरे तक ले जाएगा। पर इसके लिए तुम्हें सवाल का सही जवाब देना होगा, तभी तुम कामिनी के कमरे तक पहुंच पाओगी। और जाते वक्त इन दोनों लड़कियों को इसी कमरे में छोड़ जाना, वो यहाँ महफूज रहेंगी।
तो बशीर मियाँ, मैं सही समझी थी, मेरी माँ के कातिल आप ही हैं ना? मैं जानती थी कि आप मेरे सगे बाप नहीं, मगर फिर भी मैंने हमेशा आपको अपना सगा बाप ही तसव्वुर किया। और वो आईना वो आईना भी आप ही ने दुकानदार से कहकर वहाँ रखवाया था ना, ताकि फ़ायका इसको घर ले आए और इस आईने में बसी हुई मखलूक एक एक करके हम सबको मार दे और फिर हमारी जायदाद पर आप अपना कब्ज़ा जमा लें। खुद तो आपने अपनी हिफाजत के लिए तावीज़ पहन लिया ताकि आपको कुछ ना हो। मेरी मासूम माँ जो आपको अपनी सर का साईं समझकर आप पर अंधा एतमाद करती थी, इसको भी आपने बेदर्दी से मार दिया। मैं तुम्हारी असलियत जान चुकी हूँ। बशीर मियाँ साइका एक ही सांस में सब कुछ कह गए। इसके चेहरे पर गुस्सा वाज़े था, जबकि आंखों में आंसू थे जो कि इसकी उदासी को वाज़े कर रहे थे। इसकी आंखों के सामने कभी तो अपनी मासूम माँ का चेहरा आता तो कभी मरहूम भाई और भाभी का, कभी अपनी प्यारी बहनों का तो कभी अपनी बहनों जैसी दोस्त शिज़ा का। वो अकेली जान एक ही वक्त में कितने दुख झेल रही थी, ये सिर्फ वही जानती थी। अब जबकि तुम मेरी असलियत जान चुकी हो तो अपना मुंह बंद ही रखना, वरना वरना क्या, मैं तो सबको चीख चीख कर तुम्हारी असलियत बताऊंगी। पुलिस, मैं तुम्हारे ख़िलाफ़ पर्चा कटवाऊंगी, शिज़ा चिल्लाई। लगता है तुझे अपनी माँ के पास जाने का बहुत शौक़ है। मियाँ बशीर के चेहरे पर हैवानगी और दरिंदगी के आसार नुमाया होने लगे। मियाँ बशीर ने पिस्तौल निकाल ली और साइका पर तान ली। अब कर बकवास, मियाँ बशीर गुस्से से चिल्लाया, तू मेरा कुछ नहीं बिगाड़ सकता, मेरे साथ मेरा अल्लाह है। वैसे भी तुमने वो मशहूर मुहावरा तो सुना ही होगा, जिसे अल्लाह रखे उसे कौन चखे। साइका बहुत पुरसुकून दिखाई दे रही थी। बशीर तैश में आ गया। इससे पहले कि मियाँ बशीर साइका पर गोली चलाता, पीछे से पुलिस आ गई और पुलिस ने बशीर को गिरफ्तार कर लिया। बहुत सोच विचार के बाद शिज़ा ने जवाब दिया, इसका सही जवाब है रास्ता, क्योंकि रास्ता ही इंसान को इसकी मंजिल तक पहुंचाता है और तुम्हारा जवाब दुरुस्त है। आईने ने शिज़ा के जवाब को दुरुस्त करार दे दिया और एक रास्ता आईने में बन गया जो शिज़ा को कामनी जादूगरनी के कमरे में ले गया। शिज़ा ने देखा कि दो पहरेदार कामनी के कमरे के सामने खड़े पहरा दे रहे थे, जबकि एक पहरेदार कुछ दूर कुर्सी पर बैठा था। बग़ैर आवाज़ किए दबे कदमों के साथ शिज़ा कुर्सी पर बैठे हुए पहरेदार के पास गई और पास ही पड़ा हुआ डंडा उठा कर शिज़ा ने इसकी गर्दन पर पूरी कुव्वत से मारा। वह वहीं गिरकर बेहोश हो गया। साथ ही शिज़ा ने एक ज़ोरदार चीख मारी और दीवार के पीछे छुप गई। शिज़ा बहुत खौफजदा दिखाई दे रही, इसके हाथ और बाजू कांप रहे थे। चीख की आवाज़ सुनकर दोनों पहरेदार तीसरे पहरेदार की जानिब लपके। मौका पाते ही शिज़ा कामनी के कमरे में दाखिल हो गई। कामनी अपने बिस्तर पर लेटी सो रही थी। रंग और रूप के लिहाज से कामनी एक आम इंसान लग रही थी, बस इसके बाल सफ़ेद थे।
शिज़ा ने पूरा कमरा छान मारा, लेकिन उसको हीरे वाली अंगूठी कहीं पर भी ना मिली। फिर उसने कैंची उठाई और कांपते हाथों के साथ बहुत एहतियात से कामनी के कुछ बाल काट लिए। कौन है यहाँ? कामनी की आंख खुल गई। शीज़ा जल्दी जल्दी कमरे में रखी अलमारी के पीछे छुप गई। पहरेदारों अंदर आओ, कामनी चीखी। जी मोहतरमा, कमरे में कोई है, अच्छी तरह कमरे की तलाशी लो, कामनी ने हुक्म दिया और पहरेदार कमरे की तलाशी लेने लगे। खुशकिस्मती से पहरेदार अलमारी के पीछे नहीं गए जहाँ शीज़ा छुपी थी। जी नहीं मोहतरमा, कमरे में कोई नहीं है। अच्छा फिर तुम यहाँ से जा सकते हो, कामनी ने हुक्म दिया। कामनी आईने के सामने आकर बैठ गई और अपने बाल संवारने लगी। शीज़ा ने देखा कि वो हीरे वाली अंगूठी कामनी ने अपने दाएं हाथ की उंगली में पहनी हुई है। मैं जानती हूँ कि तुम अलमारी के पीछे छुपी हुई हो, कामनी का लहजा गुस्सीला था। ये सुनकर शीज़ा कांप उठी। मैं जानती हूँ कि तुम अलमारी के पीछे छुपी हो, बाहर आ जाओ। इस बार कामनी चीखी। शीज़ा का दिल ज़ोर ज़ोर से धड़क रहा था। उसे लग रहा था कि उसकी मौत करीब आ गई है। डरते डरते शीज़ा कामनी के सामने आ गई। इसका पूरा वजूद कांप रहा था। इसके चेहरे पर हवाइयाँ उड़ी हुई थीं। मैं आपका साथ देना चाहती हूँ। मैं जानती हूँ कि आप ख़जाने की तलाश में हैं और इसका रास्ता मुझे पता है। मैं तो पहले भी आपसे यही कहना चाह रही थी, मगर आपने मेरी बात सुनी ही नहीं। न जाने शीज़ा के दिमाग में ये तरकीब कहाँ से अटक गई। क्या वाकई? मुझे बताओ कहाँ है ख़जाना? कामनी खुशी से फूले नहीं समा रही थी। शीज़ा दिल ही दिल में सोच रही थी कि कहते हैं कि कोई कितना ही शातिर क्यों ना हो, किसी न किसी के हाथों बेवकूफ़ बन ही जाता है। आपके दाएं हाथ की हथेली में ही है ख़जाने का रास्ता, शीज़ा ने जवाब दिया। ये लो मेरी हथेली, मेरे पास आओ और मुझे रास्ता बताओ, कामनी ने शीज़ा को हुक्म दिया। लाएं दिखाएं, अंगूठी उतार दें, मैं इससे आपकी हथेली सही तरह देख नहीं पा रही। बड़ी चालाकी से शीज़ा ने सारा मामला संभाल लिया। लो अब देखो। कामनी ने अंगूठी उतार कर टेबल पर रख दी। कामनी का अंगूठी रखना था कि शीज़ा ने वो अंगूठी उठाई और बाहर की जानिब भागी। पहरेदारों इसे पकड़ो, कामनी चिल्लाई। शीज़ा गिरती पड़ती बचती बचाती आईने वाले रास्ते के अंदर दाखिल हुई और रास्ता बंद हो गया। शीज़ा के पीछे कितनी ही किस्म की अजीब और गरीब मखलूक भाग रही थी, लेकिन शीज़ा ने सबको चकमा दे दिया। अब शीज़ा आईने के सामने मौजूद थी। मैं ले आई हूँ दोनों चीज़ें, शीज़ा आईने से मुखातिब हुई। अब इस अंगूठी को कामनी के बाल के साथ बांध दो, आईने ने शीज़ा को बताया। शीज़ा ने कामनी के बाल के साथ अंगूठी बांध दी। अब पहेली सुलझाओ, तुम्हारे पास सिर्फ पाँच मिनट हैं। वो क्या है कि जैसे ही इंसान इसके सामने आए अपना आप इसमें पाए। आईना बोला, जवाब है आईना। जवाब दुरुस्त है। अब अंगूठी आईने पे मारो। शीज़ा ने अंगूठी जो ही आईने पर मारी, एक रास्ता आईने में बन गया। अब जाओ अपने घर और घर जाते ही आईने को तोड़ देना और समझना मैं तुम्हारा साथी हूँ। मैं तुम्हें अपने बारे में इसलिए कुछ नहीं बताऊँगा, आईने ने कहा। शीज़ा ने आईने के रास्ते के ज़रिए पहले मीना और फिर जब फ़ायका को घर पहुँचाने लगी तो इतने में वो शैतानी मखलूक भी आ गई। इधर से आईना भी बंद होना शुरू हो गया। इस मखलूक में से एक ने शिज़ा का पैर पकड़ लिया। शिज़ा ने पूरी कुव्वत लगाकर इससे अपना पैर छुड़वाया और आईने के बंद होने से पहले आईने से बाहर आ गई और आईना बंद हो गया। इतने में साइका भी आ गई। साइका तीनों को देखकर बहुत खुश हुई। साइका, मुझे एक हथौड़ा जल्दी से ला दें। साइका भागी गई और स्टोर से एक हथौड़ा ले आई। शीज़ा ने पूरी कुव्वत से वो हथौड़ा आईने पर मारा और आईना टूट गया। इसके साथ ही कामिनी का खेल ख़त्म हो गया और शीज़ा अपनी इस कठिन सफ़र में कामयाब हो गई। दो दिन बाद मियाँ बशीर के लिए अदालत ने सज़ाए मौत के अहकामात जारी कर दिए। फ़ायका और मीना दोनों ठीक हो गईं। फ़ायका ने अपने किए की शीज़ा से माफ़ी मांग ली। शीज़ा को मियाँ बशीर के बारे में पता चला तो उसको बहुत दुख हुआ, मगर अब वो अल्लाह की रज़ा में राज़ी थी। दो साल के बाद शीज़ा के बेवा हो जाने के बाद उसने अपनी इद्दत अपने माँ बाप के घर काटी। शीज़ा के बाप को अपनी गलती का एहसास हो गया और शीज़ा ने अपने बाप को माफ़ कर दिया। शीज़ा के लिए साइका अपने भाई अकबर का रिश्ता लेकर आई। शीज़ा की रजामंदी पर शीज़ा को अकबर का हमसफ़र बना दिया गया और आज शीज़ा एक खुशगवार और पुरसुकून ज़िंदगी बसर कर रही है। शीज़ा की अब एक बेटी भी है, आयशा। अकबर शीज़ा को और शीज़ा अकबर को दिलो जान से चाहते हैं। साइका और फ़ायका और मीना अपने अपने घर की हो गई। शीज़ा का अपनी नंदों के साथ बहनों वाला रिश्ता है जो हमेशा के लिए बरकरार रहेगा। पर आईने की किरचियाँ अब एक कूड़ेदान में पड़ी हुई हैं। इंसान सोचता कुछ है और होता कुछ और है। शीज़ा ने सोचा कि बशीर से शादी के बाद अब इसकी ज़िंदगी बर्बाद हो गई, मगर खालिक कायनात को कुछ और ही मंजूर था। उसने शीज़ा के लिए कुछ बहुत अच्छा सोच रखा था और अब शीज़ा को अल्लाह पर पूरा तवक्कल है। एक चाल वो चलते हैं और एक चाल अल्लाह चलता है और बेशक अल्लाह सबसे बेहतरीन चाल चलने वाला है। कहानी आपको कैसी लगी, इस कहानी के बारे में एक लाइन लाजमी लिखिएगा। अगर आप शीज़ा की जगह होते तो क्या करते, लाजमी बताइएगा।